Hello students, पिछले वीडियो में हमने डिस्कस किया था microscope एंड इट्स टाइप, जिसमें हमने डिस्कस किया था bright field microscope, light microscope. Bright field microscope या लाइट microscope जिसमें ऑब्जेक्ट या स्पेसिमेन को विजुलाइज करने के लिए light source की रिक्वायरमेंट होती है। इस प्रकार के microscope में फील्ड ब्राइट होता है, ऑब्जेक्ट डार्क होता है। Light microscope mainly two types के होते हैं। सिंपल लाइट microscope केवल वन lens का यूज होता है तो उसे हम सिंपल लाइट microscope कहते हैं, जबकि कंपाउंड लाइट microscope में एक से अधिक लेंसों का यूज होता है, इसीलिए इसका नाम compound microscope रखा गया। और यदि इसमें light source का यूज होता है, ऑब्जेक्ट को विजुलाइज करने के लिए light source की रिक्वायरमेंट होती है, तो इसलिए इसे कंपाउंड लाइट microscope कहते हैं। जो कंपाउंड लाइट microscope है इसमें मेनली थ्री टाइप्स के lens होते हैं। फर्स्ट condenser lens, ये देखते हैं इसको, ये देखिए अप, ये अप भी होता है, ये डाउन भी होता है। इसमें condenser lens बिल्ट है। तो condenser lens जो है ये क्या करता है, ये light source से जो लाइट है, लाइट बीम्स है, light source से जो लाइट वेव्स है, उनको कलेक्ट करके, उनको गैदरिंग, उनकी गैदरिंग करके ऑब्जेक्ट पर फोकस करता है, जिससे ऑब्जेक्ट इल्यूमिनेट होता है। condenser lens को अप एंड डाउन मूव कर सकते हैं। Second objective lens. Compound microscope में objective lens mainly four types के यूज होते हैं। ये देखिए, जैसे ये सबसे कम लेंथ का फोर एक्स या फाइव एक्स। एक्स का मतलब होता है magnification power, मतलब फाइव एक्स का मतलब ये lens ऑब्जेक्ट या स्पेसिमेन को उसकी साइज से फाइव टाइम्स एनलार्ज्ड कर देगा, मतलब फाइव गुना बड़ा कर देगा। माना कि एक आरबीसी सेल या कोई सेल की साइज सिक्स माइक्रोन है, तो ये थर्टी माइक्रोन विजुलाइज कर देगा उसको। कितने साइज पर विजुलाइज कर देगा? थर्टी माइक्रोन पर विजुलाइज कर देगा, मतलब फाइव टाइम्स उसकी साइज को इंक्रीज कर देगा फाइव एक्स। ये lens की जो magnification power है वो सबसे कम होती है। इन सभी लेंसों में इसकी magnification power सबसे कम होती है। Second ten x, ten x x मतलब टेन एक्स मतलब ये स्पेसिमेन या ऑब्जेक्ट को टेन टाइम एनलार्ज्ड कर देगा, मतलब उसकी साइज में टेन गुना, दस गुना वृद्धि कर देगा। अब ये इस lens का जो यूज होता है जनरली जो लार्ज स्पेसिमेन है, जिनकी साइज ज़्यादा होती है, वाइड स्पेसिमेन है, उनको विजुलाइज करने के लिए या उनका ऑब्जर्वेशन करने के लिए, उनकी एग्जामिनेशन करने के लिए, उनकी स्टडी करने के लिए टेन एक्स का यूज होता है। इसे लो पावर lens भी कहते हैं। थर्ड आता है फोर्टी एक्स या फोर्टी फाइव एक्स। फोर्टी एक्स है तो ये फोर्टी टाइम स्पेसिमेन को एनलार्ज कर देगा। यदि फोर्टी फाइव एक्स है तो ये फोर्टी फाइव टाइम स्पेसिमेन को एनलार्ज कर देगा। अब इसे हाई पावर lens भी कहते हैं। अब फोर्थ है हंड्रेड एक्स। हंड्रेड एक्स का मतलब स्पेसिमेन या ऑब्जेक्ट की साइज को हंड्रेड टाइम मैग्नीफाई कर देगा, मतलब हंड्रेड टाइम एनलार्ज्ड कर देगा। इस lens का यूज करते समय स्पेसि-, स्पेसिमेन या ऑब्जेक्ट जो स्लाइड पर होता है पर स्पेशल ऑयल का यूज करते हैं, इसलिए इसे ऑयल इमर्सन lens कहते हैं, जिससे रिजोल्यूशन पावर बढ़ जाती है। थर्ड eyepiece या ऑकुलर lens. इस प्रकार का lens microscope के टॉप पर स्थित होता है और ये lens आई के बिल्कुल नज़दीक होता है, आई के नियरेस्ट होता है, इसलिए इसका नाम eyepiece रखा गया है। eyepiece दो लेंसों से मिलकर बना होता है। अपर में आई lens होता है, लोअर में फील्ड lens होता है। ये इसकी जो magnification power या जो वैल्यू होती है वो फोर एक्स हो सकती है, फाइव एक्स हो सकती है, सिक्स एक्स हो सकती है, मैक्सिमम लेकिन टेन एक्स होती है। टेन एक्स से अधिक इस lens की वैल्यू नहीं होती है। अतः टेन एक्स जो eyepiece होता है वो मैक्सिमम मैग्निफिकेशन वैल्यू वाला lens होता है। जैसे देखिए ये वन और ये टू, ये बाइनोकुलर lens का हेड है। बाइनोकुलर lens, इसमें दो eyepiece हैं, टू eyepiece हैं। ये दोनों टेन एक्स के eyepiece हैं। इसमें एक फाइव एक्स एक टेन एक्स लगा सकते हैं या दोनों ही फाइव एक्स हो सकते हैं। जनरली कॉमनली इसमें टेन एक्स का यूज करते हैं क्योंकि इसकी magnification power या मैग्निफिकेशन जो वैल्यू होती है वो मैक्सिमम होती है। अब देखिए ये इस प्रकार से फिट होता है। ये हेड है, पूरा रिवॉल्विंग हेड है ये, ठीक है। इसके अंदर ऐसे, इसके जो अंदर देखेंगे अपन ये, अब जैसे हम इसकी magnification power निकालें तो देखिए मैग्नीफाइंग पावर x का मतलब होता है मैग्नीफाइंग पावर। जैसे फाइव एक्स की मैग्नीफाइंग पावर का मतलब ये जो फाइव एक्स फाइव एक्स का मतलब है ये फाइव टाइम्स स्पेसिमेन या ऑब्जेक्ट को मैग्नीफाई कर देगा या एनलार्ज कर देगा। टेन एक्स का मतलब है यह स्पेसिमेन या ऑब्जेक्ट को टेन टाइम्स मैग्नीफाई कर देगा, मतलब उसको दस गुना एनलार्ज कर देगा। अब आता है टोटल मैग्नीफिकेशन। किसी lens का टोटल मैग्नीफिकेशन क्या है और इसकी वैल्यू कैसे निकालते हैं। तो टोटल मैग्नीफिकेशन, टोटल मैग्नीफिकेशन बराबर होता है eyepiece की जो वैल्यू है, जैसे five x, ten x, four x, उसको मल्टीप्लाई कर देंगे objective lens वैल्यू से। जैसे हम पहले पढ़ चुके हैं कि ऑब्जेक्टिव जो lens है वो five x, ten x, forty x और हंड्रेड एक्स के जनरली होते हैं। तो देखिए टोटल मैग्नीफिकेशन पावर, जैसे माना कि eyepiece है टेन एक्स और objective lens है ten x low power lens, तो इसका टोटल मैग्नीफिकेशन हंड्रेड एक्स हो गया। मतलब आपको जो स्पेसिमेन या ऑब्जेक्ट जो विजुलाइज होगा, ऑब्जर्व होगा, वो उसकी, हाँ, उसकी साइज हंड्रेड टाइम एनलार्ज्ड हो जाएगी। अब देखिए ये आता है high power forty x objective lens, high power lens. और यदि हम eyepiece टेन एक्स का यूज करते हैं तो इसकी जो मैग्नीफिकेशन, टोटल मैग्नीफिकेशन है फोर हंड्रेड एक्स हो जाएगा। ऑयल इमर्सन lens और हंड्रेड एक्स और eyepiece हम यूज कर रहे हैं माना कि टेन एक्स का, तो इसका टोटल मैग्नीफिकेशन वन थाउजेंड एक्स हो जाएगा। मतलब बहुत ज़्यादा मैग्नीफिकेशन हो जाएगा, टोटल मैग्नीफिकेशन हो जाएगा। हमें जो ऑब्जेक्ट विजुलाइज हो गया वो अपनी साइज से एक हज़ार गुना अधिक एनलार्ज दिखाई देगा। यदि ये five x eyepiece five x लेते हैं तो objective lens की जो वैल्यू है उसको फाइव से मल्टीप्लाई हो जाएगा, फोर वाला टेन के टेन के स्थान पर फाइव से मल्टीप्लाई हो जाएगा, हंड्रेड वाला फाइव से। जैसे माना कि objective lens हंड्रेड एक्स है और ये माना कि eyepiece फाइव एक्स है तो यहाँ पर फाइव हंड्रेड एक्स हो जाएगा। यदि आपको एनलार्ज्ड पिक्चर देखना है, यदि आपको स्पेसिमेन का एनलार्ज्ड व्यू देखना है तो टेन एक्स का यूज करते हैं। अब आता है component of compound light microscope, मतलब compound microscope जिसमें एक से अधिक प्रकार के lens का यूज किया जाता है। अभी हमने देखा था जिसमें तीन प्रकार के lens थे, condenser lens, objective lens और eyepiece. अब देखते हैं इसके components टॉप से लेकर बॉटम तक किस प्रकार से components होते हैं, parts होते हैं इसके। components का मतलब होता है microscope के parts देखते हैं हम। तो देखिए सबसे टॉप पर होता है eyepiece. जैसे हमने पहले भी देखा था ये eyepiece, इसका मतलब ये आई के बिल्कुल क्लोज में होते हैं, आई के समीप होते हैं, इन्हीं से हम विजुलाइज करते हैं स्पेसिमेन या ऑब्जेक्ट को। इसके बाद देखिए फिर आता है हेड रिवॉल्विंग। हेड रिवॉल्विंग का मतलब अभी देखिए आप, जैसे ये eyepiece, ये पूरा हेड रिवॉल्विंग है, ये घूमता है, ये, ये हेड रिवॉल्विंग। थर्ड पर आता है objective lens. इसके अपने टाइप्स पढ़े थे, फोर एक्स या five X, ten X, forty X, hundred X. ये देखिए five X, ten X, forty X, hundred X, ये इस तरीके से फिट होता है, ऐसे इस तरीके से, ठीक है। अब आता, अब आता है फोर्थ आर्म। ये आर्म होती है, ये आर्म, आर्म, आर्म microscope की आर्म। अब आता है फिफ्थ पर आता है mechanical stage. Mechanical stage, stage जिस पर स्पेसिमेन या ऑब्जेक्ट या स्लाइड को रखा जाता है उसे ही हम क्या कहते हैं, mechanical stage. मैकेनिकल इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये अप और डाउन होती है, या तो अप टू डाउन किया जा सकता है स्लाइड को इस पर, या लेफ्ट टू राइट किया जा सकता है। जैसे देखिए ये होती है mechanical stage, ये स्टेज है। इस पर देखिए, ये देखिए यहाँ स्लाइड लग जाएगी और ये देखिए इससे स्लाइड लेफ्ट टू राइट चलेगी, इससे अप और डाउन होगी, अप डाउन, ये होती है mechanical stage. आता है सिक्स नंबर स्लाइड या ऑब्जेक्ट या स्पेसिमेन। ये यहाँ स्लाइड या ऑब्जेक्ट या स्पेसिमेन को रख देंगे। अब आता है कंडेंसर। कंडेंसर जिसकी बात मैंने पहले भी की थी, ये रहा कंडेंसर। ये, ये अप और डाउन हो जाता है, ये अप पोजीशन है इसकी, ये इसकी डाउन पोजीशन है। अब आता है diaphragm एंड लीवर। देखिए ये होता है diaphragm और लीवर, ये, ये, ये सब कंडेंसर के जस्ट ऐसे साथ में लगा रहता है, कंडेंसर के साथ में लगा रहता है। अब आता है diaphragm एंड लीवर। ये देखिए ये, ये हिस्सा, ये वाला, ये तो कंडेंसर है, कंडेंसर के नीचे जो अटैच है ये होता है diaphragm एंड लीवर। अब आता है फिल्टर। देखिए ये, ये होता है फिल्टर, ये फिल्टर इसको इस तरीके से ऐसे लगा देते हैं। ये light source के ऊपर होता है और diaphragm के जस्ट नीचे होता है, अटैच होता है कंडेंसर साइड में। अब देखिए अब आता है पिलर। ये पिलर होता है, ये, ये पिलर होता है।
अब देखिए, अब आता है light source. Light source में या तो जैसे ऑप्टिकल या सनलाइट को लेने के लिए lens हो सकता है, या फिर इसमें लाइट सिस्टम एक बिल्टअप होता है, light source जिसमें एक बल्ब होता है और light source जो लाइट को, लाइट बीम को जनरेट करता है। देखिए ये देखिए इस तरीके से सेट होता है। देखिए एक बल्ब है इसमें, पूरा सेट होता है, एक ट्रांसफार्मर वगैरह ये सब कुछ होता है इसके अंदर, पूरा एक लाइट सिस्टम का एक पूरा ये होता है। इस तरीके से लाइट सिस्टम बिल्डअप होता है इसके अंदर, दिख गया। अब आता है, अब आता है लाइट intensity control. ये देखिए ये होता है लाइट intensity control, कम ज़्यादा करने वाला। ये यहाँ भी हो सकता है, इस जगह भी, इससे लाइट की intensity कम या ज़्यादा की जा सकती है, रेगुलेट की जा सकती है। अब आती है फोकसिंग एडजस्टमेंट नोब। जब हम mechanical stage पर स्लाइड को रखते हैं और उसे उसमें स्पेसिमेन या ऑब्जेक्ट को विजुलाइज करने के लिए अर्थात फोकस, उसे फोकस करते हैं, तो हमें दो नोब, एडजस्टमेंट नोब काम लेने होते हैं स्लाइड को फोकस करने के लिए। ये देखिए ये होती है, ये, ये मेजर है, मतलब ये, ये मेजर एडजस्टमेंट है, कोर्स एडजस्टमेंट है, ठीक है। एक होता है फाइन एडजस्टमेंट, ये वाला, ये फाइन एडजस्टमेंट है। कुछ microscope में ये दोनों साथ में होते हैं, पहले कोर्स एडजस्टमेंट होता है, उसके साइड में छोटा जो होता है वो होता है फाइन एडजस्टमेंट नोब। अब कंपोनेंट ऑफ microscope अर्थात microscope के parts को हम एक रियल लाइफ microscope द्वारा समझते हैं। ये है projection microscope. ये देखिए इसमें एक स्क्रीन लगा हुआ है, ठीक है। अब देखो इसके बाद ये eyepiece है, मोनोकुलर microscope बन गया। ये क्या बन गया, मोनोकुलर microscope है। देखिए जब एक eyepiece होता है, चाहे वो टेन एक्स हो चाहे वो फाइव एक्स हो, तो ऐसा microscope मोनोकुलर microscope कहलाता है। यदि दो eyepiece लग रहे हैं तो बाइनोकुलर microscope कहलाता है। यदि दो eyepiece तीन हेड बन रहे हैं, मतलब उसके दो eyepiece और एक कैमरा लगा हुआ है अलग से, तो वो ट्राइनोकुलर microscope कहलाता है। उसमें आप स्लाइड जो इमेज जो देख रहे हैं, विजुलाइज कर रहे हैं, उसका आप इमेज भी फोटो ले सकते हैं। अब देखिए जैसे ये टेन एक्स का लग रहा है, इसमें eyepiece है, ठीक है, ये मोनोकुलर बन गया। यदि इसके ऊपर हम क्या लगा दें, ये स्क्रीन लगा देते हैं, तो ये projection microscope बन जाता है। मतलब जो इमेज विजुलाइज होगी वो इस स्क्रीन पर आ जाएगी। ये स्टडी के लिए बहुत अच्छा रहता है। अब देखिए, अब इस स्क्रीन को हम हटा देते हैं माना कि, और ये eyepiece को भी हटा दिया, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, यदि इसके अंदर ये रिवॉल्विंग सेट और दो, दो eyepiece लगा हो और पूरा ये सेट लगा हो, ये यहाँ से कस जाता है, ठीक है। अब इसमें, और ये देखिए ये रिवॉल्विंग सेट क्यों बोलते हैं इसे, रिवॉल्विंग, ये देखो ये, ये पूरा घूम जाता है, 360 डिग्री पर घूम जाता है। ये eyepiece लग गई। इसमें कितने eyepiece हैं? दो eyepiece हैं, इसलिए इसको क्या कहेंगे हम? बाइनोकुलर microscope. यदि इसमें एक ही eyepiece होता तो इसे बोलते मोनोकुलर microscope. अब देखिए ये क्या है इसका आर्म, आर्म, ये आर्म है, ठीक है। इसके बाद ये, ये देखिए ये पूरा जो सेट है ये, ये है objective lens. देखो इसमें ये, ये पूरा objective lens का सेट है। ये देखो अब ये रहा, ये objective lens का सेट है पूरा, ठीक है। ये objective lens क्यों बोला? क्योंकि जस्ट ऑब्जेक्ट के टच में है। ये देखिए आप, ये, ये ऑब्जेक्ट है, स्लाइड, ये स्लाइड है, ये, ये स्लाइड है, ठीक है, ये ऑब्जेक्ट के टच में है। ये है mechanical stage. इस mechanical stage पर जो स्लाइड रखी है उसे मूवमेंट कर, करने के लिए लेफ्ट टू राइट या अप एंड डाउन करने के लिए, मतलब फील्ड को चेंज करने के लिए स्लाइड को मूव करना पड़ता है। उसके लिए इस पर ये adjustment knobs है। देखिए आप, ये देखिए, इससे स्लाइड लेफ्ट टू राइट खिसकती है। देखो देखो, ये देखिए, ये देखिए, स्लाइड लेफ्ट टू राइट। अब देखिए इससे ये अप एंड डाउन होती है, पूरी स्टेज या स्लाइड या ऑब्जेक्ट अप एंड डाउन होता है। ये देखिए, ठीक है, ऐसे, ये ऐसे, इस ये, ये पूरा क्या हो गया mechanical stage, और ये इसकी हो गई adjustment knobs, मतलब mechanical stage पर स्लाइड को मूव करने के लिए। अब आता है light source and कंडेंसर। देखिए इसमें light source और कंडेंसर एक साथ बिल्ट है, ठीक है। उससे पहले आपने देखा था उसमें light source अलग था और कंडेंसर अलग था, और कंडेंसर के साथ diaphragm बिल्ट था। क्योंकि इसमें ऐसा क्यों नहीं, क्योंकि projection microscope है, इसमें हाई इल्यूमिनेशन की रिक्वायरमेंट होती है। अब ये देखिए, ये स्विच है ऑन ऑफ का, ऑन हो गई light intensity, on, on off, ठीक है। अब ये इसका light intensity control, मतलब इसका रेगुलेटर है। देखिए यहाँ लो है, यहाँ मीडियम है, यहाँ हाई है। ये देखिए लो लाइट हो गई, लो बीम हो गई, intensity लो हो गई, मीडियम हो गई और हाई हो गई, ठीक है। अब इसके बाद जो इसमें मेन होता है, जब हम स्लाइड को फोकस करते हैं तो फोकस करने के लिए हमें इसके एडजस्टमेंट की रिक्वायरमेंट होती है। इसके लिए microscope में दो नोब होते हैं जो मैंने अभी बताया था, जिन्हें adjustment knobs कहते हैं। ये देखिए आप, ये वाला, ये देखिए, ये ये तो ये होती है कोर्स एडजस्टमेंट नोब। पहले इसको कोर्स से इसको सेट करते हैं lens को और स्लाइड को। अब इसके बाद फाइन करने के लिए इमेज को फोकस, मीन फोकस विजुलाइज करने के लिए, फाइन, वेल फाइन फोकस करने के लिए ये वाला इसके नीचे ये, ये फाइन या माइनर एडजस्टमेंट नोब है। अब देखिए नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि ये जो कंपाउंड लाइट microscope है इसका यूज कैसे करते हैं, how do use the compound light microscope and object specimen को वेल डिफाइन कैसे करते हैं, ये सब हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे।